समुद्र तीरे शैशीना प्रधिष्टितम् प्रभास्तीर्थे पर्मं पवित्रम् जोतीर्मयं गुर्जर्भूमे नत्नम् तंसोमनातं सततं नामामे सोम यानिकी चंद्र ने जिनकी स्थापना प्रभास के समुद्र तट पर की है वह विश्व का सर्व प्रथम जोतरलिंग सोमनात महदेव शिव शंकर की अनुपम शक्ती का स्त्रोत सोमनात मंदिर कित-कितने आक्रमनों की बावजूद तस से मस ना हुआ गुजुरात के पुत्र श्री सर्दार वल्लभाई पटेल के प्रयासू से श्री सोमनात मंदिर का नवनिर्मान हुआ हमारे देश के माननिय प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी ने बतार ट्रस्टी व अध्यक्ष पिछले दस वर्षों में सोमनात के विकास को नई दिशा दिखाई। उनके नेत्रत्व में मंदर के गर्ब ग्रह व शिकर के कलश को सुवर्न मंदत और लाइट एंड साउंड से मंदर को रोशन किया गया। श्री मोदी जी आज असंखे भक्तों के लिए परेटन, आध्यात्म व इतहास से जुड़े स्थलों का लोकारपन वश्यला न्यास कर रहे हैं। जिसमें सर्व प्रथम है सुमनात के प्राकृतिक सौंदर को ध्यान में रखकर भारत सरकार के परेटन मंत्राले की प्रशाद यूजना अंतरगत बनाया गया समुद्र दर्शन पत। समंदर के किनारे बनाया गया डेड़ किलोमेटर लंबा यह समुद्र दर्शन पत श्री सोनात मंदर से लेकर प्रिवेनी संगम तक सागर की उचलती लहरों को आगे बढ़ने से रूखेगा और भगवान शिवशंकर से मिलने आ रहे दर्शनार्थियों को लहरों से बाते कर आएगा पबलिक इड्रिस सिस्टम वो सी सी टीवी सुरक्षा से सुसज्जत यह वौकवे दर्शनार्थियों को सुरक्षत और सलामत रखेगा बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों तक हर कोई इस पत का आनंद लेने आएगा और साथ ही स्थानिय लोगों के लिए लेकर जाएगा रोजगार के नए अवसर इसी श्रिंखला में इतिहास से जुड़ा पहलू है सोमनात प्रदर्शनी गैलरी यहां गैलरी मात्र मंदर स्थापत्य की थीन पे बनी है श्री सोमनात मंदर के थंड़त अवशेशों को यहां संजो के रखा गया है मंदर की वास्तुकला स्थापत्य का महत्व एवं अन्य जानकारी हिंदी एवं इंगलिश भाषा के साथ ब्रेल लीपी में भी दी गई है ताकि हरेक व्यक्ती हमारे भव्य इतिहास से रूबरू हो पाए इसी श्रिंखला में आगे है इन दौर की मराठा महरानी, मातोश्री, अहिल्याबाय होलकर द्वारा सं 1783 में स्थापित किया गया प्राचीन सोमनात मंदर सोमनात पे हो रहे आक्रमणों के दौर में इसी मंदर में सोमनात महादेव की पूजा होती थी मर्यादित परिसर क्षेत्र और दुर्गम प्रविश द्वार वाले पुराने मंदर परिसर का नवनिर्मान कर कुल 1800 स्क्वेर मिटर की एरिया को मंदर परिसर में शामिल किया गया वह मंदर के प्रवेश मार्क को सरल कर सन्मुक प्रवेश बनाया गया है प्रथम मंजिल पे बनाए गए दो होल, नीचे मंजिल पे बनाई गई दुकाने और विशाल परिसर, यहां हो रहे आध्यात्मिक चिंतन को और आगे लिजाए रहे। साथ ही सुमनात परिसर में हो रहा है श्री पारवती मंदर का शिला म्यास। सुमनात महादेव के सानिध्य में पारवती मंदर का संकल्प रखा श्री सुमनात ट्रस्ट नहीं और सूरत के भेकुबाई धामेलिया वह उनके परिवार के सहयोग से आज यह सपना सच होने जा रहा है। देर्ग दरश्टा प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी के संकल्प से आज प्रभास तीर्थ की भक्ती की खुश्बू विश्व के हर कोने में प्रसारत होगी। आज उत्सव है प्रभास के हरे कण में श्र्व की उपस्थिती का जय सोना।